केवल दो दिन में भयंकर लंबे घने बाल, नारियल तेल में दो बूंद डालकर इस चीज को लगा लेना। लेकिन तरीका आपको पता होना चाहिए। अगर सच में चाहिए लंबे घने बाल तो आप इसे अपने बालों पर 100% गारंटी के साथ यूज कर सकती हैं। सीक्रेट नुस्खा है, इससे कम समय में आपको पूरे इंटरनेट पर कोई नहीं बताएगा ये। चलिए सबसे पहले जान लेते हैं इसे बनाना कैसे है। सबसे पहले हमने यहाँ पर लिया है दोस्तों काली मिर्च। आपको बिल्कुल घबराने की ज़रूरत नहीं है। अगर आपके मन में ऐसा हो रहा है कि काली मिर्च से जलन होगा स्कैल्प में, बालों में, जहाँ भी आप लगाएंगे, तो ऐसा बिल्कुल भी नहीं होने वाला है, क्योंकि आगे जो चीज़ हम इसमें मिलाकर यूज करने वाले हैं उससे काली मिर्च की पौष्टिकता कई गुना बढ़ जाने वाली है आपके बालों के लिए। अगर आप सच में बालों से परेशान हैं, अपने बालों की समस्याओं से बाल बहुत ज़्यादा झड़ रहे हैं, तो आपको काली मिर्च का यूज जरूर करना चाहिए। बहुत ज़्यादा नहीं, केवल 10 से 15 काली मिर्च आपको यूज करना है अपने बालों पर। जी हाँ दोस्तों, इतना सा काली मिर्च काफ़ी होगा आपके बालों पर यूज करने के लिए। आपको इसे एक कटोरी में निकाल लेना है। इससे डैंड्रफ की समस्या भी खत्म हो जाएगी अगर आपके बालों में डैंड्रफ है तो। नेक्स्ट आपको लेना है दोस्तों लौंग। लौंग में कई सारे ऐसे पोषक तत्व होते हैं जैसे आयरन होता है, फास्फोरस, मैग्नीशियम और इसमें जिंक, आयरन भी होता है बहुत ज़्यादा मात्रा में। साथ ही साथ एंटीबैक्टीरियल, एंटी माइक्रोबियल गुण भी पाए जाते हैं लौंग में। दोस्तों अगर आप सही तरीके से इसका यूज करती हैं, जैसे आपको वीडियो हम बता रहे हैं उसी तरह से अगर आप इसका यूज अपने बालों पर करती हैं तो बालों की समस्या को तो आप गुड बाय कहिए हमेशा के लिए। वो भी अगर आपके बाल छोटे हैं, बालों की Growth नहीं हो रही है, बाल पतले हैं, बाल घने नहीं हो रहे हैं, बाल मोटे नहीं हो रहे हैं, तो ऐसे में आपको लौंग का यूज ज़रूर से ज़रूर करना चाहिए। दोस्तों ये नुस्खा बहुत ही खास है और कुछ मिनटों में आप इसे घर पर बनाकर रेडी भी कर पाएंगी। बहुत से लोग तो मेहंदी पाउडर अगर बालों पर यूज करते हैं तो उसमें भी लौंग का यूज करते हैं पीस कर, और क्योंकि इसमें जो गुण पाए जाते हैं वो बालों के लिए बिल्कुल सटीक बैठते हैं। जो हमने इसमें काली मिर्च निकाल कर रखा था कटोरी में, उसमें आपको लौंग को डाल लेना है दोस्तों, और इसे आपको एक जिसमें आप मसाला कूटते हो या फिर आप घर पे तड़का कूटते हो उसमें आपको रख के इसे कूट लेना है, बारीक कर लेना है। दोस्तों इसे बिल्कुल जब बारीक कर लेंगे आप तो आप इसका यूज अपने बालों पर कर पाएंगे, इसलिए इसे आपको अच्छे से पाउडर फॉर्म में भी इसे बना सकते हैं। अगर हल्का फुल्का दरदरा रह, दरदरा रह जाता है तब भी आप इसका यूज कर सकती हैं। देख पा रहे होंगे हमने इसे अच्छे से कूट लिया है, अच्छे से इसे पाउडर फॉर्म में कर लिया है। नेक्स्ट आपको दोस्तों लेना है अपने बालों पर यूज करने के लिए कोकोनट ऑयल, यानी कि नारियल का तेल आपको अपने बालों पर यूज करना है इन दोनों चीज़ों के साथ, लेकिन तरीके से, तरीका आपको पता होना चाहिए क्योंकि वही सबसे ज़रूरी है उसे जानना। इसका यूज जब आप अपने बालों पर करेंगे तो बाल अगर आपके रूखे हैं, क्योंकि बहुत से लोगों के बाल रूखे होते हैं, बेजान होते हैं, ऐसे में बाल हाथों में आते हैं, अंगुलियों में आते हैं, बाल बहुत ज़्यादा झड़ते हैं, बाल कमज़ोर हो जाते हैं। तो इस स्थिति में जब आप नारियल के तेल का यूज तरीके से करेंगी तो इससे बालों में नमी बनी रहेगी और बालों की Growth भी बहुत ही अच्छी होगी। दोस्तों, आप अपने बाल के अनुसार ऑयल को लीजिएगा। हम यहाँ पर केवल एक से दो चम्मच ऑयल को ले रहे हैं। कुछ लोगों के बालों में ज़्यादा ऑयल लगता है तो अपने बालों के अनुसार आप ऑयल को चार चम्मच, पाँच चम्मच भी ले सकती हैं। इसे आपको अच्छे से मिलाना है, थोड़ी सी आपको मेहनत करनी है। जी हाँ, इतनी तो आपको मेहनत करनी ही पड़ेगी। आप जब इसे चम्मच से अच्छे से मिला लेंगे तभी आप इसका यूज अपने बालों पर कर पाएंगी। दोस्तों, आपको बिल्कुल भी घबराने की ज़रूरत नहीं है कि आपके बालों पर इसका उल्टा प्रभाव ना पड़े, ऐसा बिल्कुल भी नहीं होगा। आयुर्वेद ऐसी चीज़ है जिसका आपके बालों पर या फिर आपके सेहत पर कोई साइड इफेक्ट नहीं होता है, केवल आपके शरीर पर उसके फायदे ही नजर आते हैं किसी न किसी रूप में। अगर आपके बाल ऐसे में सफ़ेद हो रहे हैं या फिर उम्र के साथ भी सफ़ेद हो रहे हैं तो ऐसे में भी ये नुस्खा बहुत ही कारगर होने वाला है। जब आप इसे अच्छे से मिला लेंगी तो आपका नुस्खा बिल्कुल बनकर रेडी है। तो चलिए अब जान लेते हैं इसे लगाना कैसे है, यूज कैसे करना है अपने बालों पर। लेकिन अगर आपने हमारे चैनल को अभी तक Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe कर बेल आइकॉन जरूर दबाएं और अगर आपको इस वीडियो से थोड़ी सी भी जानकारी मिले तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर करें। दोस्तों, इस नुस्खे को आपको सप्ताह में दो से तीन दिन यूज करना है, लेकिन आप रात को सोने से पहले भी इसे यूज कर सकती हैं। रात को सोने से पहले स्कैल्प पर लगाकर अंगुलियों के पोर से हल्के से मसाज करके बालों की लेंथ पर लगाकर सो जाइए और मॉर्निंग में अपने बालों को अच्छे से शैम्पू से वॉश कर लीजिए। एक तो ये तरीका हो गया। दूसरा तरीका ये है कि आप इसका यूज दिन में कर सकती हैं। दिन में नहाने से दो से तीन घंटे पहले आपको सेम इसी तरीके से अपने बालों पर लगाना है और फिर अपने बालों को अच्छे से शैम्पू से वॉश करना है। हफ्ते दो हफ्ते और जरूर ट्राई करिए और कमेंट में जरूर बताइएगा कि आपके बालों पर कितना और कैसे फर्क पड़ा।